नमस्कार दोस्तों, टीजर सिन में आपका स्वागत है आज हम डिसकस करेंगे गुरु घासिदास, विश्वविद्याले, बिलासपूर जो एक सेंट्राल उनिवर्सिटी है यहाँ आप देख सकते हो कितने सारे टीजिंग पोजिशन का वैकेंसी है टोटाल 2-5 टीजिंग पोजिशन का वैकेंसी है बहुत सारे डिपार्टमेंट में वैकेंसी है तो चलिए चलते हो उसका ओफिसियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डीटेल्स में डिसकस करते हैं सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूगे हम यहाँ टीचिंग रिलेटर्टर्ट सारे के सारे स्टेडिस कम्पिटिटिब एकजामस और जॉब्स के बारे में डिसकस करते हैं तो जिन्होंने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा तो यह आप देख सकते हो यह है गुरु घासिदास यूनिवरसिटी का ओफिसियल वेबसाइट जो एक सेंट्राल यूनिवरसिटी है तो यहाँ नोटिफिकेशन देखने के लिए आपको थोड़ा सा नीचे जाना पढ़ेगा तो हम नीचे चलेंगे यहाँ देखे हैं मेंचन किया गया है कि रिक्रुट्मेंट न्यूज तो recruitment news को आप detail में देखने के लिए यहां view all पर click किजिए तो यह है इसका dedicated page जहां आपको recruitment related सारे के सारे information आपको मिल जाएगा तो recently जो recruitment news आया है यह है इसका latest notification इसको यह आप scroll करोगे तो पुराना वाला जो भी recruitment news है यहां भी आप इसको मिल जाएगा तो पहले हमारा यह जो latest notification है हम इसको देख लेते हैं 18.11.2021 को आया है तो इसका जो advertisement देखने के लिए यहां देखिए red color में जो एक i का symbol दिया गया है आपको इसी के उपर click करना पड़ेगा तो मैं इसी के उपर click कर लेता हूँ तो आप देख सकते हो यह है इसका एक छोटा सा notification एगेन मैं इसको थोड़ा सा zoom कर लेता हूँ ताकि आपको ठीक से दिखाई दे तो यहां यह जो notification है यहां आपको बोथ हिंदी और इंग्लिस में मिल जाएगा तो यहां देखिए mention किया गया है यह जो notification आया है latest यहां mention किया गया है यह जो teaching positions है सारे के सारे teaching position एक contractual basis पे होगा पहले इसको 6 महिने के लिए contractual देन इसको बढ़ा भी जा सकता है और इसके लिए आपको जो salary देना पड़ेगा यह आपको 25,000 करके मिलेगा per month ठीक है और यह एक walking interview है तो मैं इसको again इसको open करके मैं देखता हूँ और यहां आपको दोनो language में मिल जाएगा नीचे हिंदी उपर English बाकी इसका जो detail notification है आपको यहां मिल जाएगा eligibility criteria क्या है application form and tentative venue details सारे के सारे चीज आपको मिल जाएगा मैं इसको थोड़ा सा zoom out कर लेता हूँ total vacant position allied subject सारे के सारे आपको यहां मिल जाएगा ठीक है मैं सारे के सारे अभी आपको दिखा देता हूँ तो यह गया advertisement इसके बाद आप देखें यहां mention किया गया है इसके लिए जो eligibility criteria सारे के सारे चीज mention किया गया है eligibility criteria में आप यहां देख सकते हो कुछ mention नहीं किया गया है therefore assistant professor university teaching department यहां fixed salary आपको जो मिलेगा 25,000 करके मिलेगा यहां mention किया गया है eligibility आप नीचे देख सकते हो यहां mention किया गया है master's degree में कम से कम 55% marks होना चाहिए इसके साथ साथ यदि कोई slate, set या net clear किया है तो उनको first priority दिया जाएगा ठीक है net, slate and set यह आपके लिए compulsory है इसके अलाबाद जिन्होंने MPHL PhD किया है उनके लिए भी अच्छा है वो यहां apply कर सकते है देन आप थोड़ा सा नीचे आओगे यहां देखिए mention किया गया है जो भी student PhD किया है उनका PhD कम से कम regular mode पे होना चाहिए ठीक है और उनका जो PhD है यह evaluate होना चाहिए कम से कम दो external examiners के द्वारा तो इस प्रकार का PhD के कुछ criteria mentioned किया गया है आप यहां देख सकते हो note में देखिए यहां mention किया गया है net slate slate shall also not be required for such master's program in discipline for which net slate and slate is not conducted by the UGC तो ऐसा यह कुछ course है जहां जिस subject के ऊपर आपका net slate slate का exam नहीं होता है तो उनके लिए भी यह चाड़ मिलेगा ठीक है हमने पूरा सारे साथ देख लिया है then then हम next देखेंगे next यह है इसका application form जिस दिन आप जाओगे work-in interview आटन करने के लिए इसी form को आपको fill up करके लेकर जाना पड़ेगा ठीक है यह एक form है इसी form को लेकर आपको जाना पड़ेगा यहां mention किया गया है दे बाइड़ आप क्यानिड़ेट वाक-in interview for the post of assistant professor on ad hoc और purely temporary basis ठीक है यह आपका application form है then यहां देखें वैकेंशी जो mention किया गया है कौन-कौन सा subject में कितने कितने वैकेंशी है आपको यहां मिल जाएगा जैसे कि यहां mention किया गया है left side में department then यहां post tentative position of purely temporary basis teacher for recruiting remaining period of the session 2021-22 English में जो vacancy है total on reserve में तीन vacancy है एक ST के लिए एक OBC के लिए एक EWS के लिए ठीक इसी प्रकार हिंदी के लिए तीन on reserve में एक SC के लिए एक OBC के लिए एक EWS के लिए तो इसी प्रकार आप पूरा subject देख सकते हो journalism, mass communication, library science, physical education, education, special education, special education, HIP, special education, LD, economics, history, political science, social work then pure and applied physics, chemistry, forestry, pharmacy, CSIT, mathematics, management studies, commerce, law, anthropology, botany, forensic science, geology, electronics and communication engineering, computer science and engineering, information technology and engineering, mechanical engineering, biotechnology and rural technology यह सारे के सारे subject है then यहाँ आप देख सकते हो same subject यहाँ mention किया गया है again यहाँ से आप देख सकते हो तो बाकि आप यहाँ से देख लेना इसका जो notification है इसको थोड़ा सा detail में आप थोड़ा पढ़ लेना then ठीक इसी के नीचे आप यहाँ देख सकते हो बहुत सारे notification है और यहाँ देखे और एक notification है यह 25 आट को जो आया था यह अक्चुली एक rolling advertisement है और यह permanent position का advertisement है ठीके मैं इसको भी थोड़ा दिखा देता हूँ मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ तो यह है इसका हिंदी बाला notification जहाँ आपको 500 रुपिया देकर आप यहाँ अपलाई कर सकते हो प्रोफेसर, आसोसियेट प्रोफेसर और आसिस्टन प्रोफेसर के लिए और इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन है यहाँ भी आपको यह मिल जाएगा तो यहाँ आप देख सकते हो यह है इसका application form यह है इसका डिटेल नोटिफिकेशन कॉनसर डिपार्टमेंट में कितने कितने वैकेंसी है और यह सारे सारे पर्मानेंट पोजिशन के लिए है ठीक है तो पर्मानेंट पोजिशन और जो हमारे contractual पोजिशन दोनों के लिए यहाँ vacancy है तो आप इसको एक बार चेक कर लेना यह ruling advertisement है मतलब जब तक यह open है जब तक fill up नहीं हो जाता है तब तक यह vacancy रहेगा जब fill up हो जाएगा इसको close कर दिया जाएगा तो इस प्रकार का इसका notification है तो यह था इसका detail advertisement तो मैं आपको यह चीज बताना चाहूंगा कि आप apply करने से पहले आप एक बार university से पूछ लिजिए contact करके आप पूछ लिजिए उसके बाद आप यहाँ apply कीजिए यह सबसे अच्छा रहेगा ठीक है तो यह था इसका details thank you all the best